तो लिसनिंग की बात हो गे थी आज रेडिंग की बात करते हैं तीन साल पहले जब आड़ेमिक रेडिंग दिया था उसमें रेडिंग में स्कोर था मेरा 9 इस बार स्कोर है 8 तो एक बैंड कम हो गया लेकिन फिर भी ठीक है आइडिली 7 चाहिए होता है golden score के लिए 8 आ गया तो ठीक है और honestly मैं मतलब एक होता है न भी अपने लिए एक target set कर लिया हो तो मैं maximum CRS points जहां पर मिलते हैं जिन scores में तो मैं वो वले scores target कर रहा था उसे साब से 8 जो है reading के लिए मतलब ठीक है वो maximum CRS points उसमें मिलने थे वो मिल गए है तो और वो कैसे आया उसके वरह में बात करते हैं सबसे पहला step ओहो क्या हो गया यह तो सबसे पहला step सबसे पहले आपको questions ही पढ़ने पैसेज की तरफ पहले नहीं जाना आपको पता होना चाहिए आप धूंड क्या रहे हो questions में कोई भी खास date आया कोई जगा का नाम आया कोई emotion आया कुछ भी आया जो आपको लगता है important होगा passage को पढ़ते टाइम ध्यान में रखना उसको underline कर लो pencil आपके हाथ में होएगी और question paper पे आप कुछ भी करते हो और examiner नहीं देखता तो निश्चेन तो ओक है जब मर्ज ही underline करो बस आपका कोई भी point जो है miss नहीं होना चाहिए एक बार आपने जो सारे 57 questions होंगे उसका set होगा एक उसको आपने पढ़ लिए questions को फिर passage की तरफ गए फिर आपने पहला question पढ़ना है फिर passage को पढ़ना चुरू करना है कि हाँ इस question का answer ढूंडो जब वो मिल गया फि अगला passage दुबारा पढ़ो फिर answer ढूंडो फिर अगला question फिर passage में से answer ढूंडो जब आप यह कर रहे हो तो आपने obviously सारे questions जो underline की होंगे वो keywords वो अब passage भी तो सारा पढ़ रहे हो ना एक बार question को ढूंडते हो एक के करके तो उस time भी आप वो सारे जो points है passage में जो आपको similar questions के साथ यह वैसे अगर आपको passage में लगता है कोई important चीज बोली गई है वो भी underline करनी शुरू कर दो ताकि जब आप headings वाले questions तक आओ तब तक आप पूरे passage से पहले go through हुए हो चाहे heading का वाला question पहले आयो है उसको बाद में attempt कर लो पहले वो वाला question वाला set attempt कर लो जिसकी वज़ा से आप सारा passage एक बार पढ़ सकते हो heading में क्योंकि वो time बढ़ा लगता है सारे passage को थोड़ा समय ना पढ़ता है तो पहले उससे related जो बाकी questions है वो कर लो उसके बाद जब तक आप यहां पर पहुंचोगे तब तक आपके वैसे ही सारे passages underline हुए होंगे और underline होने की वज़े से जो बाकी questions के कारण आपने underline की होएंगी passage में उसके कारण आपको headings choose करते time ज्यादा time नहीं लगेगा फिर एक बड़ी important चीज आती है true, false, not given या yes, no, not given true आपने तब करने किसी चीज को जब आपको पता 100% वही चीज लिखी है obviously वो exact नहीं लिखी होएगी उसके synonyms या paraphrase करके लिखा होगा सब कुछ तो पस यह धियान रखना उस sentence के words अलग हो सकते हैं लेकिन मतलब same होगा और अगर आपको कोई ऐसा sentence मिल जाता है exact वो true, false, false statement के साथ तो वो true है अगर वो बिलकुल उसके opposite मिलता है धियान रखना यह मैंने यह नहीं कहा भी के नहीं मि of first electric car ever built in this entire world, तो obviously वो इसके साथ paraphrase करके link हो रहा है और passage में यह लिखा है तो वो हो जाएगा true, और अगर passage में अब कहीं ऐसा लिखा है, the first electric car was built in the United States, तो उस हिसाब से यह लिखा है और ही हो जाएगा false, फिर अगर वहाँ पर ऐसा लिखा है कि the first electric bike was made in Japan, और उसके बाद कह कहीं कार की कोई बात नहीं होई, कहीं इंडिया की कोई बात नहीं होई, तो obviously वो चीज ना इसका opposite है, ना वो इसका same मतलब निकल रहा है, तो obviously हमें कार के बारे में कोई जानकारी नहीं है, यह हमें confuse करने के लिख सकते हैं कि most of the electric cars in the world are made in India, तो most of the electric cars चाहें इंडिया में ब बिल्कुल opposite चीज मिलती है, कि first electric car बनी कहीं हो रहा है, तो false, अगर वैसे ही एक बात बताई गई है और उसको ज्यादा तर कगारी इंडिया में बनती है, लेकिन क्या पहली कार इंडिया में बनी है या नहीं यह बताया है नहीं है, तो obviously not given, और फिर जो एक बहुत common question है, वो या कोई adjective आने वाला या verb आने वाला है, और ज्यादा तर यह वाले questions होते हैं, यह line-wise होते है, passage में भी आपको answer सारी line-wise ही मिलेंगे, तो again पहले questions में से जो fill in the blank, यह blank के आस-पास वाले words है उनको underline करो, और शुरू से passage को पढ़ना शुरू कर दो, again आपको फिर से synonyms ही मि change नहीं करना है, has, have, कोई extra नहीं लगाना, वहाँ पे उन्होंने सिरफ आपकी synonyms और para phase वाली understanding को check करना है, कि आपको similar sentences आप identify कर सकते हो या नहीं, तो बस अगर आपको हर चीज के मतलब पता है, synonyms पता है, और speed पी आपकी बहुत अच्छी हो गई, develop, तो reading में आपको 8, 9 बड़ी easily आप score कर सकते हो, academic की reading जो है, वो थोड़ी tough होती है, वो scientific academic level की होती है, general में ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन general में आपको score ज्यादा करना पड़ता है, मतलब मेरे खियाल से 34 के around आपको सही करने पड़ेंगे, अगर आप general में 7 लाना चाते हो, वही academic में आपके around 30 या में आपको करने करने कर सकते है